नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर चक्षु। अगर आपको लगता है कि होम्योपैथी इमरजेंसी में किसी काम की नहीं है ना, तो ये वीडियो आपको ज़रूर देखनी चाहिए। यहाँ हम डिस्कस करेंगे होम्योपैथी की सबसे इफेक्टिव इमरजेंसी मेडिसिन एकोनाइट के बारे में और आपको बताएंगे कि वो कौन सी पांच सिचुएशंस हैं जिसमें आप अगर एकोनाइट इस्तेमाल करेंगे तो एकदम रैंडमली खटाखट रिजल्ट्स देगी और आपके पेशेंट को स्टेबल ज़रूर करेगी। रिक्वेस्ट है आपसे, समझदार हैं आप, वीडियो को ज़रूर पूरा देखेंगे। सबसे पहले चर्चा कर लेते हैं कि भाई एकोनाइट है क्या। एकोनाइट बेसिकली एक छोटा सा प्लांट है, हर्ब है, बहुत ही खूबसूरत है और इसके ऊपर उससे भी खूबसूरत नीले रंग के फूल आते हैं। लेकिन ये जितना खूबसूरत है उतना ही ज़्यादा डेडली पॉइजन है, यानी बिल्कुल जानलेवा जहर है। अगर कोई इसे कंज्यूम कर ले तो दो से छः घंटे के अंदर वो बिल्कुल मौत को गले लगा सकता है। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट बात यह है, पोस्टमार्टम अगर आप कराएंगे ना तो पता भी नहीं चलेगा कि उसने पॉइजन लिया है, क्योंकि सिर्फ दम घुटने के यानी एस्फेक्सिया के साइंस वहां पर दिखाई देंगे। ये इतना डेडली है। और इस डेडली जहर से जो होम्योपैथी में दवा बनाई जाती है उसका नाम है एकोनाइट नेपेलस, और ये आपको 30, 200, 1M, 10M, 50M, CM सब में मिलेगी। और ये बहुत शानदार दवा है क्योंकि इमरजेंसी सिचुएशन को टैकल करने में इससे बेस्ट होम्योपैथी में कोई दूसरी दवा नहीं है। तो अब चर्चा करते हैं कौन सी पांच सिचुएशंस हैं वो जिसमें एकोनाइट पूरी सहायता करेगी। पहली सिचुएशन है आपके दिल की रक्षा। होम्योपैथी में एकोनाइट एक ऐसी दवा है जो दिल की रक्षा करने में सबसे ज़्यादा इफेक्टिव है। बहुत सारे पेशेंट्स हैं जिनको हार्ट अटैक एक बार आ चुका है और दोबारा हार्ट अटैक आने के जो चांसेस होते हैं ना, ऐसे पेशेंट्स के लिए तो एकोनाइट बिल्कुल वरदान साबित हो सकती है अगर वो घर में रखी है तो। तो हार्ट अटैक अगर किसी पेशेंट को आए और उसको सीने में भयंकर दर्द हो, बर्दाश्त से बाहर हो, अनबियरेबल हो, मरीज तड़प रहा हो दर्द के मारे, उसे महसूस हो जाए कि भाई अब ये समय आ गया, अंत समय है, मैं ऊपर निकल जाऊंगा, और वो जो दर्द है उसकी वजह से डर डर यानी भय उसके मन में बैठ जाए और उसका जो दर्द है वो सीने से बिल्कुल लेफ्ट शोल्डर की तरफ जा रहा हो, क्लासिकल एंजाइना का साइन हो और पेशेंट की पल्स बहुत रैंडम पहले हो, शुरू में टैकीकार्डिया हो रहा हो, धीरे धीरे करके उसकी पल्स डाउन होती जा रही हो, पेशेंट फॉल करता जा रहा हो, ठंडा पड़ता जा रहा हो, उस सिचुएशन में अगर आपके पास एकोनाइट रखी है तो आपको सॉर्बिट्रेट की भी जरूरत नहीं है। आप एकोनाइट की हाईएस्ट पोटेंसी आपके पास जो भी हो, अगर आप फटाफट फटाफट दो दो तीन तीन मिनट या पाँच पाँच मिनट के गैप पे मरीज को दे देते हैं तो आप पेशेंट को रिवाइव कर सकते हैं। ये प्रूवन है बहुत सारे होम्योपैथिक डॉक्टर्स के द्वारा। मैंने भी कई बार कुछ सिमिलर सिचुएशन में एकोनाइट यूज़ करी है, बहुत ब्यूटीफुल रिजल्ट्स मिले हैं और विश्वास हो गया है कि भैया एकोनाइट इमरजेंसी में काम करती है। अब दूसरे जो ऑर्गन है जिसकी रक्षा आपकी एकोनाइट करेगी वो है किडनी। अब सपोज करिए आपके मरीज को किडनी का दर्द उठा, जो पथरी थी वो पथरी इस ऐसी जगह जाके फंस गई जिसकी वजह से पेशेंट की पेशाब रुक गई और पेशेंट तो जो है दर्द के मारे, असहनीय दर्द के मारे तड़प रहा है, भयंकर टेनेस्मस हो रहा है, पेशाब उसकी रुक गई है और जो आ रही है बिल्कुल एकदम लाल रंग की, लाल पीली गर्म और एकदम जलन पैदा कर दी उसने, पेशाब की जगह पर भयंकर जलन हो रही है, किडनी के एरिया में एक्यूट पेन हो रहा है, किडनी उसकी एक्यूट किडनी इंजरी में जा रही है। आपके पास कोई दवा नहीं है, अगर एकोनाइट हो और आप उसे फटाफट फटाफट रिपीट करवा दें तो पेशेंट को उस दर्द से रिकवरी हो जाएगी, पेशाब खुल के आ जाएगी और जैसे ही पेशाब आएगी उसकी किडनी के ऊपर जो प्रेशर है वो कंट्रोल हो जाएगा, उसकी किडनी बच सकती है। नहीं तो एक्यूट किडनी इंजरी से उसकी जो किडनी है ना वो एक्यूट रीनल फेलियर में भी जा सकती है। तो अगर उस सिचुएशन में एकोनाइट मदद कर सकती है तो समझिए इमरजेंसी में एकोनाइट बेहद लाजवाब और प्रभावी दवा है। अब तीसरा ऑर्गन जिसकी सुरक्षा करेगी एकोनाइट इमरजेंसी में वो है हमारे लंग्स। अब अगर किसी पेशेंट को इमरजेंसी में सडनली किसी भी रीज़न की वजह से ठंडी हवा लग गई या वो पसीने आ रहे थे, वो पंखे के नीचे आके बैठ गया, ठंड एकदम बैठ गई, सडनली उसको खांसी चालू हो जाए, सडनली उसे अस्थमा का अटैक आ जाए, सडनली पेशेंट एलर्जिक है, एलर्जिक ब्रोंकाइटिस डेवलप कर जाए, एलर्जिक अस्थमा डेवलप कर जाए, सांस फूलने लग जाए, सांस लेने में दिक्कत होने लग जाए, या फिर अभी पेशेंट बिल्कुल सही चल रहा था, थोड़ी थोड़ी सी खांसी थी, पर एकदम सडनली पेशेंट न्यूमोनिया में चला गया, इतना कंजेशन हो गया उसको, प्लूरेसी में चला गया, या फिर जो उसको जो पेशेंट है उसे इतनी भयंकर तरह से खांसी आ रही है या सांस लेने में इतनी दिक्कत हो रही है, खांसते खांसते मुंह से खून आ गया, ऐसी इमरजेंसी सिचुएशंस में एकोनाइट बहुत शानदार काम करती है। अब ये जो सिचुएशंस होंगी यहाँ क्या होगा, लेबर्ड ब्रीदिंग, यानी मरीज को बहुत ताकत लगानी पड़ेगी सांस लेने के लिए। जो सांस ले पाएगा पूरी तरह से नहीं ले पाएगा, थोड़ी थोड़ी सी सांस आएगी, धीरे धीरे सांस आएगी, बार बार तेज़ी से उसको सांस लेनी पड़ेगी, रेस्पिरेटरी रेट उसका बढ़ जाएगा, जो उसका लंग्स का वॉल्यूम है वो डिक्रीज कर जाएगा। और जब खांसी आएगी एकदम सूखी खांसी आएगी, बिल्कुल जिसे कहते हैं ना ऐसा लग रहा है सीने को चीर देगी, होर्स कफ हो रहा है, पेशेंट परेशान है खांस खांस के, उसकी सांस नहीं बैठ रही है, उस सिचुएशन में अगर आपके पास कोई दवा नहीं है, सिर्फ एकोनाइट है ना, बिल्कुल लाजवाब एक्शन शो करती है। तो जो लंग्स की एलर्जी से परेशान पेशेंट हैं, अगर उनको किसी भी सिचुएशन में बार बार एलर्जिक अटैक आ जाता हो, उनको अपने साथ भैया एकोनाइट ज़रूर रखनी चाहिए। आपकी लंग्स की पूरी सुरक्षा ये दवा करेगी। अब जो चौथी सिचुएशन जिसमें एकोनाइट पूरी सहायता करेगी वो है मिर्गी के दौरे। अब सपोज करिए कि आपके घर में कोई छोटा बच्चा है जिसके दांत निकल रहे हों, बुखार आ जाए और बुखार के संग में उसे मिर्गी का अटैक पड़ जाए, बिल्कुल बच्चे का शरीर ऐंठ जाए, उसके दांत जो है उसने मुट्ठी जो है अपने दांत के पास ले आया, ऐसे करके करने लग गया और उसके बाद शरीर से चीख सी निकल गई उसके, है ना, हल्की सी, और मरीज बिल्कुल ऐंठ गया। उस सिचुएशन में अगर आपके पास एकोनाइट रखी है और आप मरीज को दे दें तो आप पंद्रह मिनट में भी अपने पेशेंट को नॉर्मल कर सकते हैं। ये सिर्फ मैं ही नहीं, बहुत सारे डॉक्टर्स ने ट्राई करा होगा, दिया होगा और रिजल्ट भी मिले होंगे।
अब सिर्फ छोटे बच्चे ही नहीं, अगर कोई बड़ा पेशेंट भी हो, कोई एजेड पेशेंट भी हो और उसको मिर्गी का अटैक बार बार आता हो और सडनली उसको पता है उसे मिर्गी का अटैक आता है, वो अपने बैग में एकोनाइट रखता हो, उसके किसी फ्रेंड को बता रखी हो कि भैया अगर मेरे को मिर्गी का दौरा पड़ जाए, ये छोटी शीशी है, ये मेरी जीभ पे डाल देना, मैं सही हो जाऊंगा। तो समझ लीजिए कि अगर उसे मिर्गी का दौरा पड़े और अगर उसके फ्रेंड ने वो दवा उसकी जीभ पे डाल दी, तो ये जो ऐंठने वाली सिचुएशन, मुंह से झाग वाली सिचुएशन, बिल्कुल बुरी तरह से शरीर जैसे कहते हैं ना बदहवासी वाली सिचुएशन जो होती है ना, आप अपने उस जो वो पेशेंट है उसको पंद्रह मिनट में रिकवर कर सकते हैं एकोनाइट नाम की दवा के साथ। ट्राइड है, टेस्टेड है, बहुत सारे डॉक्टर्स ने दी है, हमेशा रिजल्ट्स मिलते हैं। अब जो पांचवी सिचुएशन जिसमें एकोनाइट पूरी सहायता करेगी वो है फीवर। आप सपोज करिए कि आपके पेशेंट को फीवर आ गया, तेज बुखार है, बिल्कुल शरीर बुरी तरह से तप रहा है, एकदम लाल सुर्ख हो रखा है, शरीर गर्म है और एकदम जिसे कहते हैं ना ड्राई स्किन उसकी हो गई, और या फिर पेशेंट को एकदम जो ड्राई पहले हीट हो रखी थी फिर सडनली ठंडा पड़ गया पूरा शरीर। तो ये जो फीवर की सिचुएशन है जिसमें हाई ग्रेड फीवर आता है, अब चाहे वो आपका मलेरिया हो, चिकनगुनिया हो, डेंगू हो, कोई भी इन्फेक्शियस फीवर हो, टाइफॉइड हो, जिसमें सडनली आपके पास कोई दवा नहीं है और मरीज को एकदम, अभी पेशेंट बिल्कुल ठीक था, फीवर चढ़ना शुरू हुआ और एकदम पेशेंट का फीवर जो है एक सौ तीन, एक सौ चार पहुंच गया, मरीज बिल्कुल बदहवास हो गया। उस कंडीशन में जब शरीर या तो गर्म हो बहुत ज़्यादा या एकदम ठंडा हो, दोनों कंडीशंस में अगर मरीज को बहुत प्यास लग रही है, एकदम प्यास उसकी से पानी बार बार मांग रहा है, बार बार आप पानी दे रहे हैं, उसकी प्यास नहीं बुझ रही है, उस सिचुएशन में एकोनाइट लाजवाब दवा है, फटाफट दीजिए, फटाफट पेशेंट को रिकवर करिए। कोल्ड स्पंजिंग में से करने के बाद भी कई बार ऐसे पेशेंट का फीवर नहीं उतरता है और एकोनाइट देने से फटाफट उतरने लग जाता है। ट्राइड है, टेस्टेड है, बहुत सारे डॉक्टर्स यूज करते हैं। अब समझ लीजिए कि ये जो पांचों कंडीशंस हैं, अगर इसमें आपको एकोनाइट यूज करनी हो तो जो पांच सिम्टम मैं आपको बता रहा हूं उसका ध्यान रखना जरूरी है। पहला सिम्टम यहाँ पे हो गया डर और बेचैनी। जो पेशेंट है उसको डर बैठ जाएगा, वो उसे लगेगा कि अब मैं नहीं बचूंगा या मुझे कुछ हो जाएगा, मुझे बचा लो। ये जो डर है उसके अंदर, इसकी वजह से उसके अंदर एंग्जाइटी डेवलप करेगी, बेचैनी डेवलप करेगी। और ये जो एंग्जाइटी और जो फियर उसमें जब बैठ जाए, एकोनाइट बेस्ट सूटेड है। Number two, restlessness. रेस्टलेसनेस कौन सी? मानसिक बेचैनी। जब मरीज को मानसिक बेचैनी हो, बदहवासी हो, वो बिल्कुल उसे कुछ समझ में ना आ रहा हो और बिल्कुल ऐसा उसका मन कर रहा हो मैं पता नहीं क्या कर दूं या क्या करवा दूं और मैं बस सही हो जाऊं। तो ये जो सिचुएशन है यहाँ पर अगर ये सिम्टम मरीज के अंदर मिल रहा है रेस्टलेसनेस वाला, कि मानसिक तौर पर रेस्टलेस है, तो वहां पर एकोनाइट बहुत ही सूटेड है, बहुत बढ़िया रिजल्ट्स देती है। तीसरी जो, जो सिम्टम है वो है असहनीय दर्द, यानी इनटॉलरेबल पेन। दर्द है तो बर्दाश्त के बाहर है, बिल्कुल उसे कुछ समझ में नहीं आ रहा है, दर्द की वजह से डर भी है, दर्द की वजह से बेचैनी भी है, एंग्जाइटी भी है, डर जो है घबराहट भी है और रेस्टलेसनेस भी है, यानी बेचैनी भी है। तो तीनों सिम्टम हो प्लस दर्द हो, एकोनाइट बेस्ट सूटेड है। उसके बाद अगर मरीज को ज़बरदस्त पानी की प्यास लगे, एकदम अनक्वेंचेबल जो थर्स्ट है कि पानी पिला रहे हैं लेकिन प्यास नहीं बुझ रहा है, बार बार पिला रहे हैं, वहाँ पर एकोनाइट इस पूरे सिनेरियो में बेस्ट सूटेड साबित आपके लिए हो सकती है। एंड लास्ट जो इंपॉर्टेंट सिम्टम है एकोनाइट का वो है ऑनसेट, यानी बीमारी एकदम सडनली रैंडमली आई हो, अभी तक पेशेंट बिल्कुल ठीक था और एकदम रैंडमली बीमार पड़ गया हो। जब ये पांच लक्षण आपको मिलें और वो पांच इमरजेंसी सिचुएशन में मिलें तो समझ लीजिए एकोनाइट सूटेड है, पेशेंट को देंगे, फटाफट इंप्रूवमेंट आएगा। अब सवाल उठता है एकोनाइट आपको कैसे इस्तेमाल करनी चाहिए, किस पोटेंसी में इस्तेमाल करनी चाहिए। देखिए एकोनाइट क्यू में अगर आप लेने की सोच रहे हैं या किसी ने दे दिया है, पहली बात तो मिलेगा नहीं, अगर आप मिल भी गया तो भैया प्लीज डिस्कार्ड कर दो, पॉइजन है, बिल्कुल यूज नहीं करना है। 30, 200, 1M best suited potencies हैं जो आपको as a patient self medication में इस्तेमाल कर भी लें तो कोई दिक्कत नहीं आएगी। 30 पोटेंसी कभी यूज़ करें जब इन्फेक्शन हो, बुखार जैसा कुछ आ रहा हो पेशेंट को, खांसी जैसा कुछ आ रहा हो, सडनली रैंडमली मरीज बीमार हो गया हो, aconite 30 घर में रखिए, खासकर छोटे बच्चों के लिए। कोई भी सिचुएशन हो रही हो, जैसे या तो बच्चे को एकदम सडनली खांसी शुरू हो गई या सडनली बुखार आ गया या सडनली मिर्गी का दौरा पड़ गया, है ना, aconite 30 best suited medicine है बच्चों के लिए। आप 30 पोटेंसी को इमरजेंसी में अगर 10-10 मिनट पे देंगे तो पेशेंट आपका एक घंटे के अंदर रिकवर हो सकता है। जैसे मिर्गी का दौरा टाइप सिचुएशन हो, फीवर टाइप सिचुएशन हो, अगर खांसी वांसी हो गई हो, एलर्जिक अस्थमा हो गया हो, तो आप 15 मिनट या आधे घंटे के गैप पे अगर पेशेंट को देते हैं तो 4-5 घंटे में आपका पेशेंट बिल्कुल स्टेबल हो सकता है, उसकी कंडीशन बिल्कुल सुधर सकती है। ठीक, दूसरी पोटेंसी जो यहाँ पर काम की है वो है aconite 200। भैया तो जो एलर्जी वाले पेशेंट हैं, अपने बैग में, अपने गाड़ी की जो उनका डैशबोर्ड है उसमें, या फिर अपने ऑफिस में या घर में हमेशा aconite 200 ज़रूर रखें, बहुत काम आएगी एलर्जी के पेशेंट्स के लिए। जब सडनली पेशेंट को एलर्जिक अस्थमा का अटैक आ जाए, सडनली एलर्जिक ब्रोंकाइटिस आ जाए, तो वहाँ पर aconite 200 लाजवाब दवा है, बहुत बढ़िया रिजल्ट्स देती है। इसके अलावा अगर आपको किडनी स्टोन का दर्द उठा हो तो भी, या फिर आपको पहले उठ चुका हो, डर हो कि दोबारा उठ सकता है, aconite 200 लाजवाब दवा है। अगर आपको बार बार कभी एंग्जाइटी का अटैक आ जाता है, पैनिक अटैक आ जाता है, या फिर आपको कभी ऐसा लगता है टैकीकार्डिया हो रहा है, दिल की धड़कन बढ़ जाती है, aconite 200 best suited potency है, अपने संग रखिए। इमरजेंसी में 5-5 मिनट पे अगर आप ले ले, ले लेते हैं, एकदम इंप्रूवमेंट आने लग जाएगा, आधे घंटे के अंदर ही आप स्टेबल हो जाएंगे। सिचुएशन बहुत ख़राब नहीं है, 10-10 मिनट पर यूज़ करिए, एक घंटे के अंदर 6 खुराक लीजिए, पेशेंट स्टेबल हो जाएगा। अब जो एकोनाइट 1M है, ये उन पेशेंट्स के लिए जिनको या तो हार्ट अटैक आ चुका है या हार्ट अटैक आने के चांसेस हैं, या फैमिली में किसी को हार्ट अटैक आए हैं और खुद को भी डर है कि हमें भी आ सकता है, तो हार्ट का कंप्लेंट हो या फीवर की कंप्लेंट हो या कन्वर्जन की कंप्लेंट हो, जैसे मिर्गी के दौरे आने की हिस्ट्री हो, या फिर मरीज को किडनी वाली कंप्लेंट हो कि भाई मुझे एक बार एआरएफ हो चुका है, मैं रिकवर हो गया था, कहीं दो ऐसा ना हो दोबारा हो जाए, या फिर मरीज को सांस लेने की परेशानी हो, एलर्जिक अस्थमा टाइप अटैक्स हो, एकोनाइट वन एम अगर आपके पास है और आप पाँच पाँच मिनट के गैप पर दो दो बूंद दवा ले लेते हैं, आप आराम से पंद्रह मिनट से लेकर आधे घंटे में खुद को कंफर्टेबल कर सकते हैं। हॉस्पिटलाइजेशन से पहले आपका मरीज स्टेबल हो सकता है। Most importantly aconite one M angina के केसेस के लिए यानी हार्ट अटैक के केसेस के लिए बिल्कुल सूटेड पोटेंसी है, हमेशा इस्तेमाल करनी चाहिए इमरजेंसी में। आप सॉर्बिट्रेट के जैसा रिजल्ट एकोनाइट वन एम के संग पाएंगे अगर आप तीन खुराक भी अपने पेशेंट को सही टाइम पर दे दें और आपको पता हो कैसे रिकवर करना है, आपका पेशेंट पंद्रह मिनट में स्टेबल हो सकता है। अब सवाल उठता है कि कैसे लें। देखिए कैसे लेने का तरीका बिल्कुल सिंपल है। इमरजेंसी में लेनी है तो aconite 30 हो, 200 हो, वन एम हो, दो बूंद दवा एक चम्मच पानी में डालकर ही पेशेंट को दें, डायरेक्ट जीभ पर ना दें। अगर आपके पास पानी नहीं है, सिर्फ उसी सिचुएशन में आप मरीज की जीभ पर डालें, तो जब पानी में डालनी है तो पाँच बूंद और जब आपको जीभ पर डालनी है तो मात्र दो बूंद दवा भी मोर देन सफिशिएंट है और उतनी सी खुराक से ही पेशेंट के अंदर रिकवरी आ जाएगी। तो I hope कि मैंने इस वीडियो में जो आपको जानकारी दी है ना, बिल्कुल क्लियर कट थी, टू द पॉइंट थी और आपके फायदे के लिए थी। तो जो व्यूअर्स इस वीडियो को देख रहे हैं, अगर एकोनाइट से उन्होंने किसी पेशेंट को रिजल्ट दिए हैं या उनके सामने किसी पेशेंट को रिजल्ट मिले हैं, कमेंट सेक्शन आपका है, ज़रूर लोगों को बताइए। लोग मोटिवेट होते हैं आपके उन कमेंट्स के साथ। और अगर भविष्य में इसी तरह की वीडियोस आपको चाहिए ना, तो ये जो चैनल है इसे सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आपके सब्सक्रिप्शन से हमें मोटिवेशन मिलता है और हम इसी तरह आपके लिए अच्छी वीडियोस बनाते हैं। इस वीडियो में सिर्फ इतना, मेरी तरफ से नमस्कार, थैंक यू एंड जय हिंद।